नो दिन सिर्फ आदा चम्मच दूद में मिलाकर पीलो पूरी जिंदगी सुगरो, कॉलोस्ट्रोल, पेट के रो, मोटापा, एनिंद्रा, गठिया और जोडों का दर्द और ये दिल से जुड़ी बीमारियां आपको कभी नहीं होंगी नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चमतकारी ओस्ती के बारे में बताएंगे उसके सिर्फ आपने आदे चम्मच को दूद में मिलाकर सेवन करना है और दोस्तो यदि आप ऐसा करेंगे तब इससे आपको अपने सरीर में चमतकारी क बदलाओ महसूस होगा दोस्तो यदि आप ऐसा लगातार सिर्फ नो दिन कर लेते हैं तो नो दिन करने से ही आपके सरीर में चमतकारी क बदलाओ आना सुरू हो जाएगा और आपका पूरा सरी एड़ी से लेकर चोटी तक निरोगी बनना सुरू हो जाएगा यदि दोस्तों आपने इसका सेवन लगातार 21 दिन तक कर लिया तब आपको जीवन में कभी भी कोई भी पेट का रोग नहीं होगा पेट से जुड़ी हर बीमारी सही हो जाएगी बलड से जुड़ी हर त्रह की बीमारी सही हो जाएगी दोस्तों आपको दर्द का सामना नहीं करना पड़ेगा आपकी दर्द से जुड़ी समस्याएं भी सही हो जाएगी तो चले दोस्तों आपको सबसे पहले बताते हैं कि वो चमतकारी चीज है क्या फिर उसके बाद बताएंगे उसके चमतकारी भाइदों के भरे में उसके बाद आपको बताएंगे कि इसको आपने लेना कैसे है दोस्तो आज की इस वडियो की जो मुखे समगरी है वो है दोस्तो जाइफल दोस्तो जाइफल दुनिया भर में अपने सवाद के लिए इस्तमाल किये जाने वाला एक लोग पर ये मसाला है यह जाइफल के पेड़ से मिलता है जाइफल के पेड़ से हमें दो मसाले मिलते हैं पहला जाइफल और दूसरा जावितरी जाइफल बीज को कहा जाता है दोस्तों यह बहुत सारे पोसकततों से भरपूर है इसमें anti-nivalimental, anti-microbial property और anti-oxyn जैसे ततों भरपूर मातरा में पाये जाते हैं दोस्तों यह आपके पूरे सरीर को निरोगी बनाने का काम करता है आपके सरीर की immune power रोगों से लड़ने की सकती को बढ़ाने का काम करता है तो आईए दोस्तों जानते हैं सबसे पहले इस जाइफल के फाइदों के बारे में एनिंदरा की समस्या, जाइफल का उप्योग एनिंदरा की समस्या से छुटकारा दिलाने में मदद करता है इससे जुड़े एक सोध में इस बात का जिकर मिलता है कि दो हफ्तों तक जाइफल का चुण इस्तमाल करने से एनिंदरा की बीमारी से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पाया जासकता है और दोस्तों ये एनिंद्रा की बीमारी हमारी सरीर की बहुत सारी बीमारियों का कान बनती है पेट से जुड़े रोग दोस्तों जाइफल कवपियोग पाचेंतंतर को सुधारने के लिए भी किया जाता है दोस्तो एक सोध के अंसार आयुरुवेद में जाइफल कौपयो कहीं सारी स्वास्थे समस्याओं के लिए किया जाता है जिन में खराब पाचनतंतर भी एक है और दोस्तो यदि हमारा पाचनतंतर कमजोर होगा तो उसके कान ही हमें पेट के रोग लग जाते हैं जैसे हमें कब समस्या बिलकुल ही नहीं होगी दर्द निवारा के रूम में दोस्तो क्या आपको जोडों घुटनों कदर या गठिया के दर्द की समस्या है तो दोस्तो आपको जाइफल का प्रियोग करना चाहिए क्योंकि जाइफल का उप्योग करने से इसके गुण जो दर्द को हरने के वो कारगर साबित होते हैं और आपके सभी त्रहें के दर्द से आपको छुटकारा दिलाते हैं गठिया के दर्द के लिए जाइफल का प्रयोग गठिया की समस्या में जोडों के दर्द के साथ ही सूजन की समस्या भी हो जाती हैं इस समस्य में जाइफल का उपयोग बहुत अधिक फाइदेमन होता है इस विशे में एक सोध किया गया उस सोध में पाया गया कि जाइफल में ऐसे गुण होते हैं जो गठिया के दर्द को हरने का काम करते हैं और आपको सबीत रहने के दर्थ से बचाने का काम करते हैं मदूमे में जायफल का उप्योग मदूमे के लिए भी जायफल का उप्योग बहुत अधिक किया जाता है दोस्तों एक सोद में पाया गया कि जायफल के आर्क में ऐंटी डाइप्टे को पाये जाते हिं यह गुन रक्त में मुझूद गुलकोज के स्तर को बढ़ने से रोकने में आपकी मदद करते हैं इसलिए मदमे रोगियों को जाइफल का प्रियोग जरूर करना चाहिए यदि वो अपने सुगर लेवल को कंट्रोल करना चाहते हैं और इसके साथ में इस डाइपटिज की बिमारी के जो कॉम्प्लिकेशन है उन सब से भी बचे रहना चाहते हैं दांतों के लिए जाइफल का प्रियोग जाइफल का प्रियोग दांतों के सवास्थे के लिए भी किया चाता है दोस्तो इसके मुझूद तब तब आपके दांतों को मोती की तरहें चमकदार बना देते हैं और दांतों के दर्द से भी बचाने का काम करते हैं दिमाग के लिए जाइफल का उप्योग पर दोस्तों यदि आपको स्ट्रेस की समझ्या है और आप हमेशा चिंता से घिरे हुए रहते हैं तब आपको जाईफल को दूद के साथ सेवन करना चाहिए यदि आप ऐसा करेंगे तो इससे आपकी ये समझ्या बिल्कुल सही हो जाएगी और दोस्तों ये चिंता ही चिता का कान बनती है, रोग प्रत्रोदक शम्ता दोस्तों किसी भी व्यक्ति के लिए उसके रोग प्रत्रोदक शम्ता का सही होना बहुत अधिक जरूरी होता है अगर ऐसा नहीं हो तो वह व्यक्ति बहुत जल्द जल्द बीमार पड़ जाता है लेकिन ऐसे में जाइफल आपके सरीर की इम्यून पावर को बढ़ाने का काम करता है दोस्तो यदि आप जाइफल का प्रियों कॉंटीन्यू करते हैं दोस्तो कोलोस्टोल को सही करने के लिए दोस्तो सबसे पहले मैं आपको बता दो कि यदि आप किसी भी विमारी के लिए दवा लेना चाहते हैं तो इस वीडियो में जो ये नंबर दिख रहा है अब उस पर कोल करकर आपने लिए दवा घर पर ही मंगास कते हैं कोलोस्टोल के लिए दोस्तों स्रीर में कोलोस्टोल का बढ़ता स्तर हमारे स्रीर की कई तरहें की समस्याओं का कान बन जाता है जैसे हार्ड अटेक और स्टोक आती ऐसे में जाइफल का सेवन बढ़ते कोलोस्टोल को कंट्रोल करने में आपकी मदद परता है और दोस्तों यह बात तो आप जानते ही हैं कि यदि आपका kolostol सही होगा तब आपको ना तो heart blockage होगी और ना ही आपको heart attack आने का डर रहेगा और दोस्तों यदि आपके सरीर में खून में कोई गंदगी नहीं होगी तब आपको ना तो heart blockage होगी ना heart attack आएगा और ना ही आपका kolostol बढ़ेगा और इसके साथ में यदि आपके सरीर में खून में गंदगी नहीं होगी, तब आपका चहरा भी खिला खिला रहेगा, आपके चहरे पर भी एक नया तेज रहेगा, आप दोस्तों पचास के उमर में 20 के दिखाई देंगे, क्योंकि इससे आपके चहरे पर छुरियां वगरा और मुहा से केल मुहा से नहीं परेंगे, यनि आपके चहरे की सुंदरता भी निखर जाएगी, वजन को कम करने के लिए, एक बड़ी अबादी मुटापे की समस्या से प्रेसान है, लगातार बाहर का खाना, तेलिये पदार्थ खाना, सही वक्त पर नए खाना, और वयाम ना कर इस मुटापे का काड़ बनता है, और दोस्तो एक बार आपके पेट पर चर्वी आ गई, तब आप समझ लेजी कि बहुत सारी बीमारियां वेट कर रही हैं आपके सरीर को अपना घर बनाने के लिए, क्योंकि दोस्तो ये मुटापा ही है, जो बीमारियों को न्योता देता ह हमारे सरीर में आने के लिए, लेकिन दोस्तो ये जाइफल आपके इस समस्या का भी इलाज करता है, दोस्तो यदि आप अपने खाने पीने पर ध्यान देंगे और इस जाइफल का कॉंटिन्यू सेवन करेंगे, तब आपके पेट की चर्वी मक्खन की तरह है बिंगल जो मुटापे को कंटोल करने में आपकी मदद करते हैं, तो दोस्तो आपको ये तो पता चल गया कि जाइफल आपके लिए इतना कारगर है, आपको इसका सेवन करना चाहिए अपने सरीर को निरोगी बनाने के लिए, आइए अब जानते हैं कि इसका प्रियोग आपने करना क पहले उबालें, उबालने के बाद उस दूद में उस जाइफल को मिला लें और उस दूद को गटगट करके पी जाएं, और इसका सबसे बेस्ट टाइम है सुबह, खाली पेड, यानि की बासी मूँ आपको इसको पीना चाहिए, और दोस्तो यदि आप दर्द से बचना चा पास से ही इस जाइफल का प्रयोग सुरू करतीजी, और अपने सरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजी, तो दोस्तो यह थी हमारी वडियो, अगर आपको हमारी वडियो अच्छे लगे, तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजी, इसके साथ में आप हमारी चैनल को भी सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजी, ताकि आपको हमारी सबी आने वले वडियो की नोटिपकेशन आते रहे, धन्यवादोस्तों